कि मैं मवजूद हूँ छुईया पहाड में मेरे साथ SP सुकला जी है सीधी में याता-याद देखते हैं यहां पर छुईया पहाड में जो भी इंतिजाम किये गए आपकी ही निग्रानी में आपने कैसी तरीके कि यहां पर इंतिजाम करके रखें यहां हमारे सीडी के पोलिस अधिक चक महुत है पंकर कुमावज सहब ने तेन सिप्ट में यहां ड्यूटी लगाई है जिसमें परतेक सिप्ट आठ घंटे का रहता है इसमें तरीप 14 सिपाही और एक अधिकारी की ड्यूटी लगी हुई है जिसमें हम यात्री वाहन और आटो यह की मालवाहक वाहन में सवारी वैठ हाजारी उसकी लगताच चेकिन चल रही है और चलानी कारवाही भी की जा रही है आप चलानी कारवाही कर रहे हैं जिस तरीके से यह कहा जा रहा है कि अब यहां पर से बड़ी गाडियों का आवगमन बंद होगा और एक नई कि यहां पर तैनात है एस पी सुकला जी की निगरानी में यहां पर गाडियों की चेकिंग लगातार हो रही है जिस तरीके से हाथसा हुआ कोशिश यह है कि इस तरीके के हाथसे दुबारा ना हो लेकिन मैं अभी आपको पहाड की और ले चलूंगा और उन जगों को दिखा जिसकी बज़े से यह हाथसा हुआ था झाल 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 पिछले दिनों चमवन मौते हुई वज़ा थी छुईया घाटी में जाम हालाकि अभी किसी पर जिम्मेदारी नहीं डाली गई है लेकिन मुखमंत्री सीधी आये थे उन्होंने कहा था सडकों को चुस्तुरुस्त किया जाएगा सडक पे काम लगा या नहीं लगा सडक की क्या इस्तिती है ये जानने समझने के लिए हम डी के सुनकार जी के पास हैं आप सडक विभाग के जिम्मेदार अपसर हैं आपकी निग्रानी में सडक है अब उनी से जानते हैं कि सड़क की आज की हाला क्या है क्या वहां काम लग रहा है और काम लग रहा है तो किस तरीके की वो त्यारी कर रहा है सर मेरा पहला सवाल आप से यही है कि छुईया घाटी में जिस तरीके से जो भी हुआ वो तो एक अलग बात थी अब क्या पोजिशन है अब आप क्या करने जा रहे हैं देखे पहले मैं आपके प्रस्ण का उतर दूं कि जो मौत हुई हो बहुत दुखत थी सब के लिए बहुत इसमें लगातार मरमत का कारे चल रहा है पिछली कावी दूनों से आप लोग ने देखा भी होगा बहुत बड़ बड़े गड़े हो गए थे तीन तीन फिट के गड़े हो गए थे उनको हमने पूरे 165 किलोमेटर में अलग अलग पैचेस करके काम कराया बस घाटी में जिस तुन देफी किलों से हम चाह रहे थे जितना अच्छा मेंटेण करना चाहित नहीं कर पाए उसकी वजा थी इसमें च्रफिक बहुत जादाधा स्राइट करना यहां पॉसेबल ही नहीं हो पाता है कि अम क्योंकर हो सकरी गाति है वर तू लेन की है और उसमें मतलब ट्राफिक बड़े-बड़े हैं बलकर हैं मल्टी एक्सल्स हैं तो हमने प्रसासन से निवेदन किया कि हमें इसमें मेंटेनेंस करने के के लिए कुछ मौका में कुछ heavy loaded vehicles को कम कर दिया जाया ताकि हम अच्छा काम कर पाएं टिकाओ काम कर पाएं तो प्रसासन ने हमारी बात मानी और हम उनकी मदद से दस दिन के लिए ट्रेफिक को बंद कराने में सफल हुए यह तेज तारिक से 6 माज तक बंद रखा गया है इसमें light vehicles का movement रहेगा एक तरफ से आधे पोर्सन में आधे पोर्सन में हमारा काम चलेगा जो आधा पोर्सन हमें मिला है काम करने के लिए उसमें दिन राज 24 गंटे लगके महरमत का कारे करें बढ़िया कर देंगे ताकि लोगों को चलने में आसानी जाए और बीच में आपको रूखूंगा पूरी सड़क की बात है छुए घाटी नौदस किलोमीटर का जो भी है वो तो आप करेंगी मैं आप से बात यह जानने की कोशिश करूँगा कि जो चार बहुत खतरनाथ मोड आइडेंटिफाइगी हैं जिनमें त्वरित कारेभाही और इसका ब्यवस्थे काम करने का हमने प्लान किया है और सबसे पहले हम पहले दिन से ही इनी तीन-चार मोडों पे काम करेंगे ताकि हम सबसे पहले जो जादा खतरनाथ जेक है उसको प्लान के लिए समय मिल जाएगा तो क्या यह माना जाएगी आपके निर्मान के बाद जाम की स्थिती से निजात मिल जाएगी पूंता है तो नहीं कह सकते क्योंकि बहुत बहुत ज्यादा वीकल है और मल्टी एक्सल्स बहुत ज्यादा है तो मैंने पहले जैसे आपको जिस कोई ब्रेक्डाउन हो जाता है देली यह पाइया गे ठैड़िकलर में जब कोई जाती है W excess कि ちा civ करते हम कितना ही बनाते लिए कि जब अचना हैवी लोड़ेट जाएगा तो वहां पर प्रावलम हो जाती है तूट फूट हो जाता है इसकी वज़े से भी जाम लग जाते है यह थे हमारे साथ डिके सोणकार जी जिनका साफ तोर से कहना था है वी ट्राफिक बहुत ज्यादा है वह पर और चड़ाईयां भी काफी खतरनाक है जिनकी वज़े से चड़ाईयों पर गाड़ियां अकसर खराब होती है गाड़ियां खराब होने की वज़े से वहां पर जाम की इस्थित निर्मित होती हम कोशिश कर रहे हैं कि उन मोडों को थोड़ा व्यवस्थित किया जाए ज